नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे आईओसीएल के बारे में, INDIAN OIL CORPORATION के बारे में, क्या आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए नहीं, हम आपके लिए गाइस बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में, ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। और कंपनी के annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement सारी की सारी पॉजिटिव में गाइस। कंपनी का स्टॉक गाइस फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो गाइस, कंपनी में आप देख सकते हैं आज अच्छी खासी एक रैली बनी हुई है, जबकि मार्केट में आपको पता है एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना हुआ है गाइस। सो गाइस, हमने आपको पहले भी अपनी वीडियो से बनाया बताया था कि आईओसीएल में एक अच्छा अपवर्ड ट्रेंड बना हुआ है गाइस। इसके जो आरएसआई इंडिकेटर है इसमें एक अच्छा हमें बुलिश ट्रेंड शो करे गाइस, और जिस तरह से इसका पैटर्न बना हुआ है इसमें एक बुलिश पैटर्न बना हुआ है गाइस। सो गाइस, मैं आपको ये कह दूं, जब तक ये शेयर 113 के प्राइस से नीचे नहीं गिरता तब तक हमें इस शेयर में एक बेरिश ट्रेंड देखने को नहीं मिलेगा गाइस, तब तक इसमें एक बुलिश ट्रेंड बना रहेगा गाइस। लेकिन अगर ये एक अपने 113 के लेवल्स को तोड़ता है तब हम इसमें एक कंसोलिडेशन फेज देखने को मिलेगा और एक बेरिश मूव देखने को मिलेगा गाइस। तो गाइस, आप इस शेयर में पोजीशंस बना सकते हैं गाइस, लेकिन आपको थोड़ा long term point of view से इसमें पोजीशंस बनानी पड़ेगी, क्योंकि अभी इसमें आपको एक अग्रेसिव अपवर्ड मूव देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे इंटरनेशनल मार्केट में आपको पता है जो पेट्रोल का प्राइस है वो बढ़ रहा है, क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ रहा है धीरे धीरे, वैसे ही आईओसीएल में फिर से हमें एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो आप इस शेयर में बने रह सकते हैं। ये आपको बड़े आराम से 2-3 साल के अंदर 500 के टारगेट अचीव करके दे सकता है और इस साल के अंदर ये 200 के टारगेट आपको अचीव करके दे सकता है गाइस, क्योंकि कंपनी का ऑपरेशंस बहुत प्रॉफिटेबल है और कंपनी भी बहुत ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट जनरेट करी है और गाइस कंपनी भी आपको अच्छा खासा डिविडेंड भी देती है। तो मेरे आपको यही राय रहेगी गाइस, आप इसमें long term point of view का पोजीशन बना के सोचिए। अभी short term point of view में अभी आपको इसमें इतना प्रॉफिट नहीं मिलेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसका रन अच्छा है गाइस। तो गाइस हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए।